वेलकम टू माई चैनल फूडशेप आज की रेसिपी है सूजी के अपपे बहुत ही टेजटी बहुत ही हल्दी रेसिपी है उम्मीद है आप लोगों को जरूर पसंद आएगी वीडियो अगर पसंद आता है तो इसे लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलें तो आएए देखते हैं कैसे बनाते हैं इसे इसे बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप सूजी एक प्याज को बारी काट कर डाल दे एक टमाटर धनिया पत्ती बारी काट कर डाल दे एक कप तही डाल दे हरी मिर्च स्वात के अनुसार डाल ले एक छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डाल दे एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर नमक स्वात के अनुसार डाल दे अब इसमें आधा कप पानी डाले और अच्छी तरह मिक्स कर ले अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसे ढग दे और दस मिनट के लिए इसे छोड़ दे दस मिनट हो चुके हैं इसमें थोड़ा सा दो से तीन चम्मश पानी और डाल दे और अच्छी तरह mix कर ले अप्पे बनाने के लिए अप्पे पैन ले इसमें थोड़ा सा oil या घी लगाए और तैयार किया हुआ mixer जो है इस तरीके से डाल दे अब इसे cover करें और low to medium flame पर इसे 3-4 मिनट तक पका ले तीन से 4 मिनट बाद इसे इस तरीके से एक बार फिर से oil लगाएं और इसे पलड़ दें अब इसे cover करें और 3-4 मिनट एक बार फिर से इसे low to medium flame पर पका लें देखिए हमारा सूजी के अप्पे बनकर तयार है अब आप इसे गरम गरम अपने मन पसंद चटनी के साथ सर्व करें इसे आप बच्चों के lunch box में भी दे सकते हैं सुबह के नास्ते में भी इसे खा सकते हैं यह बहुत ही tasty और बहुत जादा healthy होते हैं तो उमीद है आप लोग को रेसिपी चरूर पसंद आई होगी वीडियो अगर पसंद आता है तो इसे लाइक चरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें रेसिपी आप लोग को कैसी लगी प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं तेंक यू